हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं HNB यूनिवर्सिटी का बीएड एंट्रेंस से रिलेटेड एक Counselling Notice है जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि आप लोगों का एंट्रेंस का रिजल्ट ऑलरेडी आ चुका है, तो अगर आपने रिजल्ट नहीं देखा है तो उसको जाकर फटाफट से देखिए। जैसे ही आप रिजल्ट देखेंगे वहाँ पर आपको दो चीज़ें और मिलेंगी, एक तो कट ऑफ मार्क्स की लिस्ट मिलेगी और साथ साथ में एक Counselling Notice भी मिलेगा। तो आज हम लोग शेयर करेंगे आपके साथ Counselling Notice और साथ साथ में हम बात करेंगे कट ऑफ मार्क्स की भी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात हम लोग करते हैं कट ऑफ मार्क्स की। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जो आपको दिख रहा है ये उसी वेबसाइट पर आपको देखने को मिलेगा, यानी HNB Garhwal की जो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर देखिए एक टेबल बनी हुई है जिसमें आपको डेट ऑफ counselling, ग्रुप और कट ऑफ मार्क्स हैं। तो जो हमारी counselling होगी वो 3 दिसंबर से शुरू होगी। तो 3 दिसंबर को जिन लोगों को जाना है, 4 दिसंबर को जिन लोगों को जाना है, उनकी लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर 3 दिसंबर को आर्ट्स और कॉमर्स वाले जो बच्चे हैं, यानी जिनकी जो डिग्री है वो आर्ट्स या कॉमर्स में है, वो 3 दिसंबर को जाएँगे अपनी counselling के लिए और counselling के लिए वही लोग जाएँगे जिनका लिस्ट में नाम होगा। तो यहाँ पर different category wise cut off marks mention करे हुए हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। तो ये सारे हमें कैटेगरी हैं जहाँ पर कट ऑफ मार्क्स मेंशन है। जैसे जनरल के 127 है आर्ट्स और कॉमर्स सेक्शन में, ओबीसी के 121, एससी 120, एसटी 124, ईडब्ल्यूएस 126। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो अंदर आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी जहाँ पर कि आपको स्टूडेंट का नाम मिलेगा विद मार्क्स। तो आपको वहाँ पर अगर आपका नाम है उस लिस्ट में तो आपको 3 तारीख को जाना है counselling के लिए, अगर नाम नहीं है तो आपको नहीं जाना है। उसी तरीके से 4 दिसंबर 2021 को भी एक counselling होगी जो कि साइंस ग्रुप के लिए होगी। यहाँ पर भी सारे कट ऑफ दिए हुए हैं साइंस ग्रुप के। जनरल के लिए 144 मार्क्स, ओबीसी के लिए 133, एससी के लिए 128, एसटी के लिए 111 और ईडब्ल्यूएस के लिए 140। तो इस तरीके से यहाँ पर जब आप चेक करेंगे इसके अंदर जाके तो आपको अपनी कैटेगरी में जाइएगा। जैसे मान लीजिए आप ओबीसी हैं तो ओबीसी पे क्लिक कीजिएगा और वहाँ पर अगर आपका नाम होगा तो आपको counselling के लिए जाना है 4 दिसंबर को। बात आती है 5 दिसंबर की, तो जो बच्चे 3 और 4 में नहीं कर पाएँगे अपनी counselling तो वो 5 में जाएँगे जिनका लिस्ट में नाम है। तो इस तरीके से ये तो बात हुई कि कब जाना है counselling में। अब बात करते हैं कि क्या-क्या होगा counselling के दौरान, क्या-क्या डिटेल्स हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जो लोग counselling के लिए जा रहे हैं उनके लिए कुछ बातें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि जो आपका एडमिशन होगा counselling के बाद वो सिर्फ 2 कैंपस में होगा, एक तो बिरला कैंपस श्रीनगर और एक एसआरटी परिसर बादशाही थोल टिहरी। तो यहाँ पर 2 जगह आपका एडमिशन होगा counselling के बाद। और जो एडमिशन होगा वो तभी होगा, एक तो जब आप मेरिट लिस्ट में आते हो और दूसरी चीज़ आप सारी रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल करते हो तभी आपका एडमिशन होगा। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो भी हम आगे चीज़ें डिस्कस करेंगे वो तो है ही, बात यह है कि अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है, इसका मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपका एडमिशन हो जाएगा। काउंसलिंग के आधार पर जितनी सीट होंगी और अगर आप जो एलिजिबिलिटी होती है वो पूरी करते हैं और आपकी सारी डिटेल सही होती हैं, तभी जाके आपका एडमिशन कंफर्म हो पाएगा। मेरिट लिस्ट में आना एडमिशन का कंफर्मेशन नहीं है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए अब हम चलते हैं आगे और जानते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें करनी है हमें। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि 3 दिसंबर को जाना है कला और वाणिज्य वर्ग को, यानी कि आर्ट्स और कॉमर्स वालों को 3 दिसंबर को काउंसलिंग के लिए जाना है और विज्ञान वर्ग को यानी साइंस को 4 दिसंबर में जाना है। जो 3 और 4 में नहीं जा पाएंगे, जो छूट जाएंगे, ठीक है, या जिनकी नहीं हो पाएगी काउंसलिंग, वो 5 तारीख को जाएंगे। जो समय है सत्यापन का वो है 10 बजे से लेके 4 बजे तक। तो काउंसलिंग में आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, उनका सत्यापन करवाना है। तो सत्यापन का जो समय है यानी काउंसलिंग का जो टाइम है वो सुबह 10 बजे से लेके शाम 4 बजे तक है। स्थान की अगर हम बात करें यानी किस जगह आपको जाना है, तो आपको शिक्षा विभाग में जाना है, बिरला परिसर श्रीनगर, यानी जो HNB यूनिवर्सिटी है हमारी उसके 3 कैंपस हैं, जिसमें से कि जो हमारा कैंपस है बिरला कैंपस, वहाँ के शिक्षा विभाग में आपको जाना है ये सत्यापन करवाने के लिए, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा जो एक और कैंपस है हमारा BGR परिसर है जो पौड़ी में, ठीक है, वहाँ पर अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं जो कि सेल्फ फाइनेंस पर एडमिशन होगा, जो कि गवर्नमेंट सीट पर नहीं होगा, तो उसके लिए आपको 10 दिसंबर से पहले पहले अपना सत्यापन जाकर करना होगा, करवाना होगा और अपना पंजीकरण वहाँ पे करवाना होगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आप जब जा रहे हैं तो आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए, जो भी आप डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे उसकी ओरिजिनल कॉपी आपको लेके जानी है, यानी अगर आपकी मार्कशीट है तो ओरिजिनल मार्कशीट लेके जानी है आपको। साथ साथ में जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो ओरिजिनल लेके जाने हैं, उसके साथ हर एक डॉक्यूमेंट की 2 कॉपीज़ लेके जानी है, यानी 2 फोटो कॉपी लेके जानी है जो कि सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, यानी आपके खुद के साइन होने चाहिए उस पर, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि हमें लेके जानी है। एक बहुत ज़रूरी चीज़, बीएड प्रवेश परीक्षा का जो स्कोर कार्ड है, यानी एंट्रेंस एग्जाम का स्कोर कार्ड आपको लेके जाना है, ओरिजिनल में भी और फोटो स्टेट 2। इसके अलावा हाई स्कूल का जो प्रमाण पत्र होता है वो लेके जाना है, ओरिजिनल प्लस 2 फोटोकॉपी। हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट की अंक तालिका लेके जानी है, उसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी। इंटरमीडिएट या समकक्ष डिग्री का प्रमाण पत्र, ठीक है, यानी ट्वेल्थ का प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट लेके जाना है। और स्नातक एवं स्नातकोत्तर परीक्षा की अंक तालिका, यानी अगर आप ग्रेजुएट हैं तो ग्रेजुएट की अंक तालिका, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो उसकी अंक तालिका यानी कि उसकी मार्कशीट आपको लेके जानी है। इसके अलावा अगर आप किसी स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि अगर आप अनुसूचित जनजाति हैं या जाति हैं, यानी कि एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं या ईडब्ल्यूएस हैं या पीडब्ल्यूडी हैं, जो भी आप हैं, उसका सर्टिफिकेट आपको लेकर जा, लेके जाना है, उसकी ओरिजिनल कॉपी और उसकी 2 फोटो कॉपी, ठीक है।
और दूसरी चीज़ ये कि जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं, उनका जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो इसी फाइनेंशियल ईयर का, यानी इसी वित्तीय वर्ष का होना चाहिए, पुराना नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब जो अन्य पिछड़े वर्ग वाले हैं, यानी जो ओबीसी वाले हैं, उन्हें क्या बात ध्यान रखनी है कि एक तो जो ओबीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए वो किसी वैलिड अधिकारी द्वारा ही जारी होना चाहिए। साथ साथ में उन्हें पिछले वर्ष का अपने माता पिता का गैर क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करना है। ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर का जो सर्टिफिकेट हो होता है वो अपने पेरेंट्स का भी आपको वहाँ पे सबमिट करना है। इसके साथ आपको तीन पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो चाहिए अपने, अपना आधार कार्ड चाहिए। ठीक है, अगर आप एनसीसी, एनएसएस, स्पोर्ट्स या कोई भी को करिकुलर एक्टिविटी के वेटेज पर मार्क्स अटेन करना चाहते हैं, यानी उसका वेटेज आप लेना चाहते हैं, तो उसका प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। ठीक है, अब बात आती है कि जिन लोगों का जो ये सब प्रमाण पत्र हैं ये सही होंगे, उनको ही आगे फिर फर्दर देखा जाएगा प्रवेश प्रवेश कैसे देना है उनको, वो सब चीज़ें, यानी उनका ही प्रवेश हो पाएगा। अगर कुछ भी गड़बड़ इन चीज़ों में होती है तो प्रवेश वहीं पर निरस्त कर दिया जाएगा। इसके बाद मान लीजिए आपकी काउंसलिंग हो जाती है और आपको कह दिया जाता है कि हाँ आपको इस कैंपस में सीट मिल गई है, तो सीट मिलने के बाद भी अभी प्रोसीजर पूरा नहीं हुआ है, उस कैंपस में आपको एडमिशन लेना होगा। अब एडमिशन कैसे लेना होगा, उस कैंपस का आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, फॉर्म भरने के बाद आपको वहाँ की फ़ीस सबमिट करनी पड़ेगी, तभी जाके आपका एडमिशन उसमें होगा। तो सीट आपको मिल जाती है तो इसका मतलब आप एडमिशन वहाँ पे ले सकते हैं, पर एडमिशन जाकर लेना पड़ेगा आपको वहाँ पे। ठीक है, तो एडमिशन आपको लेना होगा। तो एडमिशन के टाइम पे भी ये जो सब चीज़ें आपने दिखाई थी इनको भी आपको लेकर जाना है और साथ साथ में एक दस रुपये के स्टैम्प पेपर पर भी आपको शपथ पत्र देना होगा, जिसकी डिटेल जो है वो आपको स्क्रीन पर मिल जाएँगी कि आपको शपथ पत्र में देना होगा कि आप कहीं पे काम नहीं करते हैं और अगर कहीं पे अभी काम करते हैं तो वहाँ से दो वर्ष की आप छुट्टी लेंगे। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे जो प्रवेश हो जाएगा उसके पश्चात आपको दूसरी जगह शिफ्ट नहीं किया जाएगा। इस तरीके की कुछ बातें यहाँ पर दी हुई हैं जो कि आप खुद भी जाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ हमारी जानकारी थी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि जो भी बच्चे जा रहे हैं उनको कोई टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा, कोई भी एक्सपेंस उनके ट्रैवल का नहीं दिया जाएगा। और हो सकता है इस काउंसलिंग में एक से दो दिन लगे तो आपको वहाँ पे अपने रहने का इंतजाम भी देखना होगा। और कोविड नियमों का आपको पालन करना है, वहाँ पे कोविड के अनुसार ही आपको चलना है वहाँ पे। ठीक है, और इस तरीके से ये कुछ हमारी डिटेल्स थी कि किस तरीके से आप अपना एडमिशन वहाँ पे ले सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहती है कि अगर काउंसलिंग के बाद कोई सीटें खाली रह जाती हैं तो क्या होगा, तो मेरिट के अकॉर्डिंग जो नेक्स्ट बच्चे होंगे उन्हें फिर काउंसलिंग की जाएगी उनकी, यानी उनको इम्पोर्टेंस दी जाएगी और उनको सीट दी जाएगी वो। ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका एडमिशन फर्स्ट काउंसलिंग में ना हो पाए तो सेकंड काउंसलिंग में आपका हो जाएगा, क्योंकि सीट बचती हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो अपनी सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो कैंपस में एडमिशन नहीं लेना चाहते, तो वो अपनी सीट को छोड़ देते हैं। तो अगर वो अपनी सीट को छोड़ देंगे तो बाकी के जो नेक्स्ट वाले बच्चे होंगे उनको एडमिशन आराम से मिल जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपका पहली काउंसलिंग में नहीं होता है तो आपको उम्मीद नहीं छोड़नी है, आपका एडमिशन हो जाएगा।
तो इस तरीके से आज हमने चर्चा की कि किस तरीके से रूल्स हैं हमारे काउंसलिंग के और कैसे कैसे आप लोगों को करना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।